दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच खेली जा रही पांच मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला match बारिश की वजह से ड्रॉ पर खत्म हुआ। अब लॉर्ड्स में होने वाले दूसरे टेस्ट match के लिए टीम इंडिया लंदन पहुंच चुकी है। स्टार ऑलराउंडर खिलाड़ी रविंद्र जडेजा ने लंदन पहुंचने के बाद इंस्टाग्राम स्टोरी शेयर की है। बीसीसीआई प्रेसिडेंट सौरव गांगुली ने सीरीज की दूसरी टेस्ट match को देखने के लिए लॉर्ड्स पहुंचेंगे। वही रिप्लेसमेंट के तौर पर इंग्लैंड आए पृथ्वी शॉ और सूर्यकुमार यादव अभी भी नॉटिंघम में ही रहेंगे और तेरह अगस्त तक अपना क्वारंटाइन पीरियड पूरा करेंगे। आपको बता दें, टाइम्स नाउ की खबर के अनुसार लोकल टाइम के मुताबिक भारतीय टीम कोरोना टेस्ट के रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद सुबह ग्यारह बजे लंदन के लिए रवाना हो गई थी। रिद्धिमान साहा ने अपने ट्विटर अकाउंट पर फोटो भी शेयर की है। बता दें, भारत और इंग्लैंड के बीच दूसरे टेस्ट match बारह अगस्त से खेला जाना है, लेकिन बुरी खबर यह है कि सूर्यकुमार यादव और पृथ्वी शॉ सिलेक्शन के लिए तीसरे match में उपलब्ध हो पाएंगे और वो तेरह तारीख को क्वारंटाइन पीरियड खत्म करने के बाद चौदह अगस्त से अपनी ट्रेनिंग की शुरुआत करेंगे। हालांकि इंग्लैंड में ट्रैवल नियम आठ अगस्त से बदलने के चलते सौरव गांगुली भी मंगलवार को लंदन के लिए रवाना होंगे। इंग्लैंड सरकार के नए नियमों के हिसाब से जिस भी व्यक्ति को कोविड वैक्सीन के दोनों डोज लग चुके हैं उनको आइसोलेशन में रहने की कोई ज़रूरत नहीं है, यानी गांगुली को भी किसी भी तरह के क्वारंटाइन पीरियड पूरा करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, इस बारे में आपका क्या है राय, नीचे कमेंट्स में बताइए। साथ ही इस तरह के इंटरेस्टिंग न्यूज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल में ऑल सिलेक्ट करना ना भूलें।